आज हम आपको आग्रूप इंटर्मीट में आपके एक अच्छा चेप्टर है, इसको प्यार कर आए लिए। इस्टोरेंट को आगी हूँ की कोज मुई जाए, वो की जिए सेरे वेस्टन है इसकी कोज की और जिया मिलती के अपनी के रूप में इसको लाया गया। हम लोग इसको अपयोग अपने देरेक इपर में देखते हैं कि mathematics, physics साथा, science की साथा और समासा, karsा, सांतिती इसको प्योग बहुत जादा बढ़िया है। mathematics में एक ही समी का निकाय का जो खल हम लोग करते हैं, वो भी mathematics की सायता से ही हम लोग इसको करते हैं। इसका अपनोग बहुत जादा है जैंने एक ही समी का इसको सौर्ट रहे जादा है। इस्टुणेट आधिउ को हम लोग ग्राउन पर चू देखते हैं। दुकंदार सामानों की सूची रहती है उसको हम लोग बिवश दरीके से करता है। तो हम दोगी देखते हैं कि नहीं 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 गई इसको आयती रूप में हम दोगर ववस्तत करते हैं और यही आगू ज़ाता है हम दोगर पोच एक ववस्तत को देखने जैसे तो हम दोगर पोच को देखने जैसे जो आप दोगने की नंबर लेखे हैं को देखने जैसे यह नंबर देखने में हम दोगर पोच करते हैं अब इसको में एक वोश्तत देजे तरही वेवस्तत करते हैं संख्याओं को एक वोश्तत में आयता का सार्णी हमें लोगर देखा यही आपनी को देखा अब आभी की डेफिनिशन को हम दो कैसे पकड़ेंगे कैसे लिखेंगे आभी MN को देखा होते है इस टर्म है उसके M संख्याओं सथा N संख्याओं को एक आयता का सार्णी में वेवस्तत करने को मुलोग M,Y,N,N,N आभी दून गोल देखा द गोल देखा आभी कैसे और इसको मुलोग आयता का सार्णी में थार्णी में आभी वह दो आ यह है एंग गुणा एंग किरम का अधी रूप यह है आपको यह है आपको यह दो है नि आपको बहुत को पढ़ना इसके रहते हैं वह दो आपको बताई चुके हैं कि हम लोग इसे क्लास प्रेट आएं या पीटी करा रहा हैं तो वह दो बहुत को कि इससरे से गढ़त रूप पढ़ना हैं हम लोग और भी देखें यह एक पंकी इसमें दूसरी दू पंकी है और तीन इस्ताम है यानि कि यह दो बाई तीन करम का आपीव तो अब उन लोग आते इक पे एक क्रम के तो हम लोग ने क्या देखा और प्या आते हैं क्या देखा कि इसमें जुच्छत रूप होता है उन पंकी वेक्टर कहलाता है यानि कि लोग वेक्टर कहलाता है उसमें गुर्दवादर लूप में होता है वह है आपका वेक्टर कहलाता है इस तरह से यानि कि हम लोग पहले है इसमें वेक्टर है तो हम लोग देख रहे हैं कि इसमें को गिनना है और इसमें को गिनना है वही यानि कितनी पंकियां हैं वह बिन नहां पहले, M पंकियां जैसे, और N स्थम हैं तो वह M by N क्रम का आदू तहलाता है, यह हो गया उसका आदूर, अब हम बात आते हैं उसके अलिवेंट, तदा अव्याप्ती, यानि कि आदू में जो हम लोग संख्यां लिखते हैं, उसा इता बात आते हैं जैसे हम लोग देखाँ 3, 2, 1, 1, 4, 5 यह उसके अव्याप्ते हैं अब उसका होता है जो रुपभर्जे प्रजेंटेशन है, यानि कि हम लोग अभी उकको कैसे निरूपित करते हैं मिरूपित करते हैं, इस पूर आदूर आदू को प्रके समाल लेकरमें उसको तो यह हो गया आपका आगू का क्रम, आगू का रिप्रेजेंटेशन, निरुपन और इसके आगूर, अब आगली जो क्रम में आता है, वो आता है आखिर आगू के प्रिकार क्या होते, टाइप्स ऑफ मैंटिसिस, इन्हीं आगू को कितने प्रिकार में बाटा गया है, यानि क हम लोग इसकी डाइप्नेशन, इनकी टायप्स को अच्छी तरश समय देंगे, तो हमें जो चैटर, यह जो चैटर वे आपकार है, बहुत एजी आपको लगेगा, पहला प्रिकार आपका आपका है, अगर हम लोग देखें, तो छिते जाभी, छिते जाभी नीए, इसमें प कहलाता है, फंजेंटल मेंटेश, वेर्टिकल मेंटेश में क्या होता है, जिसे छेते जाभी को अधाना था हूँ, आप लोगे देखें, एक दो, तीन, चार, पान, शे, इसमें पंक तीन, दो तो और इसम देर, अब पंक कियों संखे यदि जादा हो जाए, तो वो कहलाता ह है, फूर्जवा गारा थे, यानिकी छेते जाभी, फूसरा हम लोग लेने जा रहा है, फूर्जवा, इसार आभी, यानिकी होरिजेंटल मेंटेश, और ये वर्टिकल, इस तरह से, वर्टिकल में क्या होता है, कि इसमें पंक्कियों की संखे जस्न लुटा, जादा हो जाता है, जैने कि पंकियों बढ़ जाती है, जैसे हम तो देखे, 1, 2, 3, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, कोई भी हम उलबादे, इसमें चार पंकियों में तीन इसम होगाई, ये कहलात है, पूर्द बादर आदे, फिर आता है, वर्ग आदू, स्क्वार्मेट, स्क्वार्मेट इसमें क्या होता है, कि ऐसा आद्यू जिसमें पंकियों की संख्या और इसम्मों की संख्या बराबर हो, जैने कि एम बराबर एम पंकियों होता नहीं होता नहीं, इसम्मों की इसम् आपका वर्ग आगू बहुत अच्छी करें समखिए आपका फिर आता है सून आभिय। इसके बाद आता है कि काई आगू यूनिट मेंटेश में क्या होता है कि ऐसा बर्ग आगू जिसके मुख्र विकर्ड़ के सभी अभियाव। इसके बाद आता है यह आपका मुख्र विकर्ड़ कहलाता है तो इसके मुख्र विकर्ड़ के सभी अभिया बन बन हो। इसके बाद तीन बाद तीन में देटे हैं हम लोग। तो यह आपका एकाई आगू एकाई आगू को बहुत अच्छी तरजे आप लोग। इसके मुख्र विकर्ण के सभी अभिया एकाई बन हो। आप मुख्र विकर्ण को आप समझ गाए हैं कि रॉआ कि आपके सीडी द्रुमा याई कि सुगात के साथ से काणि करती हूए ऐस्ट्र आishing अवस्ता को एक विकर्ण करूब में देखें मुख्र विकर्ण फिर एक राता है आधेश आभव ने क्या होता है जिसे अभी आपके लेखा इन्ichen equips में कि सभी अभय अवर अभ बनते हैं अप अदेसाभव में क्या होना है कि सभी अभय अभ, समान होनते हैं जिस तीन-तीन में हो सकता है कशें आईएगा तीन, तीन, तीन यह वर्ग आभू में रहाएगा लेकिन इसके मुख बेकर करके सब यह बरावर होगी के-के भी लिख सकते पर लोग, कोई भी लेटर बरावर बना सकते हैं तो यह कहला था अधिस आभू, इसकेलर मैंटिक्स इस तरह से टुडेंट आपने सकेलर मेंटिक्स भी सीखा तो इस तरह के आभू आप देख रहे हैं कि इसलिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आभू आपने सीखे और किसी केलर में हम लोग के और भी आपके आपके आपगू आएंगे इतने आप लोग प्यार कर दीजिए आज इसका आपका हमबर्ग भी थोड़ा सा देख लीजिए कि जो हमने आपको डेफिनेशन है बोली लिख हो आई इसमें दिखी आप लोग इसको थोड़ा सा समय लीजिएगा दोक उठाइएगा लैसन इस लैसन की बुक में जो वह डेफ आपका लीजिएगा आभियू कितने प्रकार के होते हैं आभियू कौन कौन से टायर के किसके स्क्रम में होते हैं उनका कैसा रेप्रेजेंटेशन कहलाता है आभियू को आयता का रूप में भी लिखते हैं इस तरह से उसके कई रूप भी होते हैं इस तरह से आभियू इसको